आज हम बनाएंगे Bihari Style Mein सहजन फली और आलू की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी और ये सब्जी आपको इतना पसंद आएंगे, हर बार ये सब्जी इसी तरह से आप बनाना चाहेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे हम लोग को मैथिली में मुनगा बोलते हैं, इंग्लिश में इसे Drumstick बोलते हैं, बंगाली में इसे सजना डाठा बोलते हैं और बहुत सारा नाम से इसे जाना जाता है। उतना मुझे नहीं पता है, जितना पता है उतना हमने बता दिया है। तो यहाँ पे जो है सजना फली को हम कट कर लिए हैं। तो आपको काटना कैसे है वो हम दिखा देते हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी और फ़ायदेमंद है, तो इसे हमें अपना डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए और खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो इन्हें हम इस तरह से कट कर लिए हैं और ऊपर से जो है थोड़ा सा छिलका हम इसका निकाल दिए हैं इस तरह से। तो सभी हम सहजन फली को इसी तरह से कट किए हैं और ऊपर से इसका छिलका निकाल दिए हैं। तो इसी तरीके से आपको भी कट कर लेना है और इसका छिलका जो है उसे निकाल देना है। तो इसी तरीके से आप Drumstick को कट कर लीजिएगा और छील लीजिएगा। तो अभी जैसे कि जूड़ शीतल भी आने वाले हैं, तो जूड़ शीतल के दिन में ये सब्जी बनता ही है, चाहे एक ठोका बने या दो ठोका कोई सब्जी में शामिल करके भी बनाना हो, लेकिन ये सब्जी बनता ही है। तो इन्हें हम सभी को सेम तरीके से कट कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो चलिए हम सब्जी बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो इनमें हम आलू भी डाले हैं, तो वो भी दिखा देते हैं। तो इन्हें हम अब धो लेते हैं। तो इसमें हम दो ठो आलू डाले हैं। तो जैसे ये मुनगा को कट किए हैं उसी तरह से हम आलू को भी कट किए हैं, लंबे लंबे और थोड़े से मोटे मोटे आलू हम कट किए हैं। तो दोनों चीज़ को अच्छे से हम धो लिए हैं। तो अब सब्जी बनाते हैं। तो सब्जी बनाने से पहले हम मसाला बना लेते हैं। तो मसाला में हम डाले हैं आठ से दस लहसुन की कली, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च। तो हरी मिर्च जो है वो पक चुके हैं, तो इसीलिए लाल लग रहा है। तो आप बोलेंगे जो हरी मिर्च बोल के लाल मिर्च डाल दिए हैं, इसीलिए बता दिए। और दो चम्मच के करीब हम पीला सरसों लिए हैं और आठ से दस इसमें हम काली मिर्च डाले हैं। आधी छोटी चम्मच के करीब हम जीरा डाल देते हैं और थोड़ा सा पानी डाल करके इन्हें एकदम फाइन पेस्ट हम बना लेंगे। तो मसाले को अच्छे से आप पीस लीजिएगा, पूरा महीन पीसिएगा। तो इन्हें हम पीस करके तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। इस तरीके से आपको मसाला को पीस लेना है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्जी ये बन करके तैयार होते हैं इस तरीके से। तो आप एक बार ज़रूर बनाइएगा और जिन्हें भी खिलाइएगा ढेर सारा तारीफ़ आपको सुनने को मिलेगा, इतना स्वादिष्ट सब्जी ये बन करके तैयार होते हैं। तो सब्जी बनाने के लिए हम कढ़ाई को गर्म किए हैं और ये सब्जी जो है हम सरसों का तेल में बना रहे हैं। तो आपको जो तेल पसंद हो वो तेल आप लीजिएगा। तो तेल गर्म हो गया है, तो आलू को हम पहले थोड़ा सा भून लेते हैं, तब हम इसमें मुनगा को भी ऐड करेंगे। तो इन्हें पहले हम दो से तीन मिनट तक भून लेते हैं और गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम टू हाई रखे हैं। मीडियम टू हाई के बीच में आलू को भूनिएगा।
तो आलू को हम भून लिए हैं, आलू थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है और भुना हुआ एक तो कोटिंग जो होता है वो आलू में हो चुके हैं, देख सकते हैं। तब हम इनमें मुनगा ऐड कर देते हैं और मुनगा को भी हम दो मिनट तक भूनेंगे। तो Drumstick को हम ज़्यादा नहीं भुनेंगे, इन्हें पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, लेकिन आलू को पकने में थोड़ा समय लगता है, इसीलिए हम आलू को पहले भुने हैं और फिर हम मुनगा को ऐड किए हैं। तो इन्हें भी हम दो मिनट तक भून लेते हैं, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, तब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये भी भून चुके हैं, देख सकते हैं इसका भी कलर चेंज हो गया है। तब हम निकाल लेते हैं। तब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा तेल। तेल थोड़ा सा कम है तो एक चम्मच के करीब हम तेल डाले हैं और आधी छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डाल देते हैं। और जीरा जब थोड़ा सा भून जाएंगे तब जो मसाला का पेस्ट हम बना करके रखे हैं उसे ऐड कर देंगे। तो मसाला का पेस्ट जब आप ऐड कीजिएगा, इसमें डालिएगा, तब आप गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा, नहीं तो ये जो सरसों का पेस्ट है तेल में जब तक मिलते हैं तब तक इसमें से छींटा थोड़ा सा निकलते हैं, फेस पे भी पड़ सकता है। तो इसीलिए आप यहाँ पे गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो कर दीजिएगा। लो फ्लेम पे आस्ते आस्ते मिलेंगे ये तेल में सरसों का मसाला, तो उतना छींटा नहीं निकलेंगे। तो इन्हें हम थोड़ा सा मिला दिए थे और ग्राइंडिंग जार में जो है वो मसाला लगा हुआ था, तो उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसमें डाल दिए हैं और इन्हें हम चार से पाँच मिनट तक गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखे हैं और मसाला को अच्छे से भून लिए हैं। तो मसाला तीन मिनट तक हम भून चुके हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं कलर के लिए। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो तीखा वाला भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। और आधी छोटी चम्मच हम धनिया का पाउडर डाले हैं और इन सभी को मिला लेते हैं। चार से पाँच मिनट तक हम मसाला को अच्छे से भून लेंगे। तो मसाला भून चुके हैं, देख सकते हैं मसाला का कलर भी चेंज हो गया है और तेल भी सेपरेट हो गया है। तब हम डाल देते हैं इसमें दो मीडियम साइज के कद्दूकस करके हम टमाटर रखे थे उसे डाल दिए हैं। आप चाहे तो पेस्ट बना करके भी डाल सकते हैं, लेकिन टमाटर का पेस्ट डालने से सब्जी का टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो जाता है, इसीलिए हम इसे कद्दूकस करके डाले हैं। आप चाहे तो काट करके भी डाल सकते हैं, जैसे आपको आसानी लगे उस तरह से आप बनाइएगा इसे। तो इन्हें हम मिला दिए हैं, अच्छे से मिल चुके हैं। तो इसे हम ढक्कन बंद कर देते हैं और दो से तीन मिनट तक हम मसाला को और पकने देते हैं। तो सब्ज़ी बनाने में आपको बीस से पच्चीस मिनट का टाइम लगेगा। तो इन्हें हम तीन से चार मिनट तक ढक्कन बंद करके पका लिए हैं। मसाला को अच्छे से मसाला पक चुके हैं, भुन गए हैं, तेल अच्छे तरह से सेपरेट हो गया है। तब इन्हें मिला देते हैं। तो मिलने के बाद में हम आलू और मुनगा को जो भून के रखे हैं उसे डाल देते हैं और इन्हें भी हम मसाला के साथ में दो मिनट तक भून लेंगे। अगर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक आ चुके हैं, रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इन्हें हम मिला लिए हैं, अच्छे से भुन गए हैं। तब हम इसमें पानी डाल देते हैं।
तो सब्ज़ी में पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा, जैसा ग्रेवी खाना पसंद करते हैं उस तरह से रखिएगा। तो हम इसे चावल के साथ में खाने के लिए बनाए हैं। तो ग्रेवी हम थोड़ा सा पतला रखेंगे, ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे। तो इसमें हम दो कप के करीब पानी डाल रहे हैं और इसे मिला देंगे अच्छे से। और सब्ज़ी को ढक्कन बंद करके हम 10 से 12 मिनट तक मीडियम टू लो के बीच में गैस का फ्लेम कर देंगे और सब्ज़ी को अच्छे से पकने देंगे। तो इन्हें हम एक उबाल आने देते हैं, तब इसे हम कवर करेंगे। सब्ज़ी आप कोई भी चीज़ का बनाइए, अगर मसाला को अच्छे से भूनिए और सब्ज़ी को अच्छे से पकने दीजिए तो उसका टेस्ट ही अलग आता है। तो इनमें हम थोड़ा सा गरम मसाला का पाउडर डाले हैं। गरम मसाला का पाउडर डालने के बाद में मिला देते हैं और सब्ज़ी जो है उबलने लगे हैं, तब ढक्कन बंद कर देते हैं और 10 मिनट तक हम 10 से 12 मिनट तक सब्ज़ी को पका लेंगे। तो आप टाइमिंग देख करके भी पका सकते हैं 10 से 12 मिनट तक। तो गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर दीजिएगा और अच्छे से सब्ज़ी को पकने दीजिएगा। तो सब्ज़ी को पकते हुए हमें 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और सब्ज़ी बन करके तैयार हो चुके हैं, देख सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्ज़ी बना है, जो भी खाएंगे तारीफ़ करते रह जाएंगे। तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा अपने घर में। देख सकते हैं एकदम परफेक्ट ग्रेवी है और सब्ज़ी का कलर भी एकदम परफेक्ट है। तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।